आओ कुछ करके सीखें। क्या आप जानते हैं कि एक दीर्घवृत्त कैसे बनाया जाता है? एक पेंसिल, दो पिनें तथा एक धागे का छल्ला लीजिए। अब इन पिनों को कागज़ पर स्थिर कर दें, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। अब इन दोनों पिनों को घेरते हुए धागे के छल्ले को कागज़ पर रखें। अब पेंसिल से धागे को कसकर तानते हुए पेंसिल को धागे के साथ घुमाते जाइए। अब जो आकृति कागज़ पर बनेगी, वह दीर्घवृत्त होगी। आओ कुछ करके सीखें। एक ही दिशा में पृथ्वी के झुकाव को समझने के लिए मैदान पर एक बहुत बड़ा दीर्घवृत्त बनाएँ। तथा छड़ी में लगा हुआ एक झंडा लें। दीर्घवृत्त वाली रेखा पर कहीं भी खड़े हो जाएँ। वहाँ से दूर स्थित किसी वृक्ष के सबसे ऊपरी हिस्से के किसी बिंदु की ओर झंडे से दिखाएँ।
अब झंडे को उसी स्थिर बिंदु की तरफ़ रखते हुए दीर्घवृत्त पर चलें। इसी प्रकार पृथ्वी का अक्ष हमेशा एक ही स्थिति में झुका हुआ रहता है। पृथ्वी के परिक्रमण तथा पृथ्वी के अक्ष के निश्चित दिशा में झुके होने के कारण ऋतु परिवर्तन होता है। पृष्ठ 22 अभ्यास। प्रश्न एक। आगे दिए गए प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। पहला, पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कोण क्या है? दूसरा, घूर्णन एवं परिक्रमण को परिभाषित करें। तीसरा, लीप वर्ष क्या है? चौथा, उत्तर एवं दक्षिण अयनांतों में अंतर बताइए। पांचवा, विषुव क्या है? छठा, दक्षिणी गोलार्ध में उत्तरी गोलार्ध की अपेक्षा उत्तर एवं दक्षिण का अयनांत अलग-अलग समय में होता है। क्यों?
सातवां, ध्रुवों पर लगभग छह महीने का दिन एवं छह महीने की रात होती है, क्यों? प्रश्न दो, सही उत्तर चिन्हित कीजिए। पहला, पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर की गति को कहा जाता है। क, घूर्णन। ख, परिक्रमण। ग, झुकाव। दूसरा, सूर्य की सीधी किरणें विषुवत वृत्त पर किस दिन पड़ती हैं? क, 21 मार्च। ख, 21 जून। ग, 22 दिसंबर। तीसरा, गर्मी में क्रिसमस का पर्व कहाँ मनाया जाता है? क, जापान। ख, भारत। ग, ऑस्ट्रेलिया। चौथा, ऋतुओं में परिवर्तन पृथ्वी की किस गति के कारण होता है? क, घूर्णन। ख, परिक्रमण। ग, गुरुत्वाकर्षण।
प्रश्न तीन। खाली स्थान भरें। पहला, एक लीप वर्ष में दिनों की संख्या रिक्त स्थान होती है। दूसरा, पृथ्वी की प्रतिदिन की गति को रिक्त स्थान कहते हैं। तीसरा, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर रिक्त स्थान कक्षा में घूमती है। चौथा 21 जून को सूर्य की किरणें रिक्त स्थान रेखा पर पड़ती हैं। पांचवा, रिक्त स्थान ऋतु में दिन छोटे होते हैं। आओ कुछ करें। पहला, पृथ्वी के अपने अक्ष पर झुकाव को दर्शाने के लिए एक चित्र बनाइए। दूसरा, प्रत्येक महीने की 21 तारीख को होने वाले सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समयों को स्थानीय समाचार पत्र की सहायता से लिखिए तथा निम्नलिखित के उत्तर दीजिए। अ, किस महीने के दिन सबसे छोटे हैं? ब, किन महीनों में दिन एवं रात लगभग बराबर होते हैं? पृष्ठ तेईस। आओ खेलें। पहला, धागे के एक ही छल्ले की मदद से दो पिनों को नजदीक एवं दूर रखकर विभिन्न आकारों के दीर्घवृत्त बनाएँ।
ध्यान दें कि दीर्घवृत्त कब वृत्त बन जाता है। दूसरा, किसी दिन धूप के समय एक मीटर लंबी तथा सीधी एक छड़ी लें। मैदान पर साफ एवं समतल स्थान को चुनें। इस छड़ी को मैदान पर वहां खड़ा कर दें जहां इसकी छाया स्पष्ट बनती हो। पहला चरण, छाया के सबसे ऊपरी बिंदु को पत्थर या किसी दूसरी वस्तु से चिन्हित करें। पहला छाया चिन्ह हमेशा पश्चिम की तरफ होता है। पंद्रह मिनट के बाद देखें तथा पुनः छाया के ऊपरी बिंदु को चिन्हित करें। उस समय तक यह कुछ सेंटीमीटर दूर चली गई होगी। अब दोनों बिंदुओं को मिला दें। इस प्रकार आपको जो रेखा प्राप्त होगी वह पूर्व पश्चिम रेखा होगी।